gravitation chapter के एस आर अरोरा के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर थर्टी टू से थर्टी फाइव तक करेंगे, राइट। यहाँ पे मिस्टेक हो गया, थर्टी फाइव तक करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अ, यहाँ पे थर्टी फोर्थ क्वेश्चन मैंने ले रखा है, thirty fourth, thirty fifth guys we have, या so coming to thirty second question. इसमें पूछा है कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी किसी भी बॉडी की क्या होती है, राइट। और फिर आपसे पूछा है कि zero level of potential energy क्या होता है, ठीक है। तो स-, हम जो हमें समझना है यहाँ पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है किसी भी बॉडी की। तो हम समझते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। अगर आप ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हो तो गाइस यहाँ पे पहले स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि when two bodies are placed close to one another they interact through the gravitational force. यानी कि दो ऑब्जेक्ट, मान लो कि मैं यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट ड्रॉ करूँ, लेट सपोज एक ऑब्जेक्ट ये है, ठीक है, और दूसरा ऑब्जेक्ट अगर मैं ड्रॉ करूँ फिर से, ठीक है, सपोज करो ये रहा कि ये मेरे पास दूसरा ऑब्जेक्ट है, राइट। तो अगर मैं इन दोनों को ड्रॉ करता हूँ और ये एक दूसरे के करीब है, तो अकॉर्डिंग टू देम क्या ये एक दूसरे पे क्या लगाएँगे, फोर्सेस लगाएँगे। कैसा फोर्सेस लगाएँगे, ग्रेविटेशनल फोर्सेस। कहाँ से कहाँ तक लगेगा अगर ग्रेविटेशनल फोर्सेस की बात की जाए तो, तो यार ग्रेविटेशनल फोर्सेस इसके सेंटर से इसके सेंटर तक, यानी कि सेंटर टू सेंटर के बीच में जो फोर्स लगेगा वो ग्रेविटेशनल फोर्सेस हैं। Due to this they possess mutual gravitational potential energy, और इसके कारण ये जो है वो म्यूचुअल ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी को पोज करने लग जाएँगे, ठीक है। तो यार सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा ये पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, राइट। तो आपको मैंने पोटेंशियल एनर्जी पिछली क्लास में बता दिया था कि भाई पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, इनकी एबिलिटी, इनकी एबिलिटी कि वो कहीं से भी किसी को खींच के अपने फील्ड पे ले आए, ये इनकी पोटेंशियल एनर्जी को डिफाइन करता है, राइट। तो अच्छा, due to this they possess mutual gravitational potential energy when the distance between the two bodies is change. अब दोनों बॉडीज़ के बीच का डिस्टेंस मैं चेंज कर दूँ, जैसे ये डिस्टेंस दिख रहा है आपको, इसको मैं बढ़ा के कुछ और कर दूँ। लेट सपोज कि मान लो कि यहाँ पे ये आर डिस्टेंस है, मान लो कि यहाँ पे इनके, इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो आर है, इसको मैं बढ़ा के आर प्लस में वन या फिर आर प्लस में टू कुछ भी कर दूँ, तो सम डिस्टेंस तो मैंने इंक्रीज कर दिया। तो अगर इनके बीच का ये डिस्टेंस are से आर प्लस वन या आर प्लस टू हो गया, मतलब और भी एक्सटेंड हो जाएंगे ये, तो, अ, होगा क्या आगे, work done is either by the gravitational force between the two bodies और against this force. In this either case the gravitational potential energy of the body is change. तो अगर मैं इनके बीच का डिस्टेंस बढ़ा दूंगा तो इनके बीच का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी भी बढ़ जाएगा। क्यों चेंज हो जाएगा? कैसे चेंज हो जाएगा यार, एक बात बताओ, अगर मान लो कि ये वाला, इस ऑब्जेक्ट से ये वाला ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा दूर हो जाता है, ठीक है, या फिर इसी वा-, यही वाला ऑब्जेक्ट इस वाले से बहुत ज़्यादा दूर हो जाता है, तो यार इसको इस, इस वाले ऑब्जेक्ट को खींच के अपने पास लाने में ज़्यादा एनर्जी का इस्तेमाल करना पड़ेगा, राइट। तो अब प्रॉपर डेफिनेशन क्या है, the gravitational potential energy of a body is the energy associated with it due to its position. इसके पोजीशन की वजह से जो भी एनर्जी इसको इसके अंदर एसोसिएटेड है In the gravitational field, ये इसका क्या है, ग्रेविटेशनल फील्ड, या फिर सिमिलरली इस, इस बॉडी के पोजीशन की वजह से इसके फील्ड में जो भी इसकी एनर्जी एसोसिएटेड है, ताकि ये जो ऑब्जेक्ट है ये वर्क डन कर सके इस पे, और ये जो ऑब्जेक्ट है ये वर्क डन कर सके इस पे। ओके, और वर्क कैसा करेगा, ये ऑब्जेक्ट इस वाले को, इस वाले ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी से उठा के खुद तक लेके आएगा, राइट। अगर मैं समझूँ कि ये इन्फिनिटी पॉइंट पे प्रेजेंट है, तो जो आपका ये वाला ऑब्जेक्ट है ये इसको, इस वाले ऑब्जेक्ट को इन, इन्फिनिटी से उठा के यहाँ तक लेके आएगा, राइट। ये इसको उठा के यहाँ तक अपने पास तक लेके आ जाएगा, और इस दौरान जो भी ये वर्क करके करता है, ठीक है, इसी वर्क को आप इसके ग्रेविटेशनल पोट-, इसके पोटेंशियल एनर्जी को डिफाइन करते हो। अब क्योंकि ये ग्रेविटी वाला काम, मतलब इनके बीच में जो फोर्स है वो ग्रेविटेशनल लग रहा है, तो इस एनर्जी को पोटेंशियल एनर्जी ना बोल के हम क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। अ, इन्फिनिटी से, इन्फिनिटी से इस पॉइंट तक लेके आना है, अ, in the gravitational field of each other, एक दूसरे के ग्रेविटेशनल फील्ड में अगर एक दूसरे को ले जाते हैं तो यार मैंने डिटेल में समझा दिया ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या है। आगे बढ़ो, अगले क्वेश्चन में बोला हुआ है कि आपको एक एक्सप्रेशन डिराइव करना है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का। तो जो हमने ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी पढ़ा है उसका एक्सप्रेशन डिराइव करना है। अ, M located at a distance R from the centre of earth. तो यार एक पॉइंट ऑब्जेक्ट एम होगा, ठीक है। अब मान लीजिए अर्थ है, अर्थ से कुछ दूरी पे एक ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है, वो लोकेटेड होगा। अब वो ऑब्जेक्ट जो है वो अर्थ की तरफ आएगा, यानी कि अर्थ को उस ऑब्जेक्ट को खींच के लाना है। इस केस में हम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी देखेंगे, ठीक है, सेंटर ऑफ द अर्थ पे, यानी कि अर्थ का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी देखना है, कहाँ पे, सेंटर पे देखना है। सीधा सीधा यार हमारे पास ये डायग्राम है, ये डायग्राम आपको दिख गया, ये अर्थ है, अच्छे से समझो, ये अर्थ का रेडियस है, ये कैपिटल आर जो है ये अर्थ का रेडियस है, राइट। अब ये जो इन्फिनिटी पे एक ऑब्जेक्ट प्रेजेंट होगा, इन्फिनिटी से वो कहाँ तक आ गया, पहले तो ए तक आ गया, ए से फिर पहले वो बी तक आएगा, बी से फिर वो पी तक आएगा, पी से फिर वो खींचा खींचा यहाँ पे आएगा, मतलब बीच में हज़ारों पॉइंट आएँगे। आपको बस कहीं एक छोटा सा डिस्टेंस समझ लेना है कि यार इन्फिनिटी से ए तक तो ले आओ, ए तक मतलब आप अर्थ एटमॉस्फेयर में उसकी एंट्री करा दिया आपने, तो ये जो रीजन है ना ये अर्थ एटमॉस्फेयर है, ठीक है, ये अर्थ एटमॉस्फेयर में आ गया है। अब आपको अर्थ के एटमॉस्फेयर से उठा के, अर्थ के एटमॉस्फेयर से, ये एटमॉस्फेयर हो गया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एटमॉस्फेयर हो गया, ठीक है, एटमॉस्फेयर, राइट। तो अर्थ के एटमॉस्फेयर से उठा के इसको अर्थ के सेंटर में लेके आना है, यहाँ पे लेके आना है। तो इसको कैसे करेंगे इसको समझते हैं। हाँ जी, तो इन्फिनिटी से ए तक, ए है अर्थ के एटमॉस्फेयर का पॉइंट, ए से बी के बीच में जो भी डिस्टेंस होगा छोटा सा डी एक्स मान लेना आप, ठीक है। अब हमें यार पूरे, पूरे ए पॉइंट तक के जो डिस्टेंस है, यानी कि अर्थ के सेंटर से अर्थ के एटमॉस्फेयर तक का डिस्टेंस हम क्या मानेंगे, एक्स मानेंगे। ओके, तो ये हो गया यार, आपने एक्स मान लिया, राइट। अब जो फोर्स लगेगा जब वो पॉइंट ऑब्जेक्ट इस जगह पे रहेगा, उस इस जगह पे रहते हुए अर्थ जितना भी फोर्स इस पे लगाएगा वो हम निकालेंगे। तो वो है जी एम एम अपॉन में एक्स स्क्वायर, यार वही चीज़ है, ठीक है। इसका मास है एम, अर्थ का मास है कैपिटल एम, तो इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में जो फोर्स लग रहा होगा वो होगा जी एम एम, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो आपको दिख ही रहा है वो एक्स है, राइट। तो इनके बीच में जो फोर्स लगेगा वो आएगा जी एम एम अपॉन में एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ गए अच्छे से। नेक्स्ट, अब ये फोर्स आपका निकल गया, ठीक है। अब वर्क डन का फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू में छोटा सा डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि छोटा सा वर्क कर रहे हैं, छोटा सा वर्क कैसे कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक लाने में तो थोड़ा सा ही वर्क कर रहे हो ना। अभी ये जो यहाँ पे जो पॉइंट ऑब्जेक्ट है आपका एम, ठीक है, ये एम खींच के यहाँ तक नहीं आ जाएगा, ये एम यहाँ से उठ के यहीं तक जाएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ो, फोर्स इंटू में डी एक्स, डी डब्ल्यू जो है वो यहाँ पे छोटा सा वर्क है। अब इस फोर्स की वैल्यू, ये वाली, ये पूरी वैल्यू पुट कर देनी है आपने, ये सारी वैल्यू उठा के कहाँ पे डाल देनी है, फोर्स की जगह पे डाल देनी है। तो यहाँ इस फोर्स की जगह पे ये वाली वैल्यू उठा के डाल दो, डी एक्स अपनी जगह पे है, तो ये सारी वैल्यू आ गई जी एम एम अपॉन में एक्स स्क्वायर, इस फोर्स की जगह जी एम एम अपॉन में x square dot D x, right. अच्छा, कहाँ से कहाँ तक लेके आए हो आप, लेके आए हो इन्फिनिटी से, आप लेके आए हो इसको इन्फिनिटी से आर डिस्टेंस तक, ठीक है। तो अब नो, नोटिस करो, इन्फिनिटी से उठा के आप इस आर डिस्टेंस तक लेके आए हो, ठीक है। अगर आप पी पॉइंट तक भी ले आते हो तो भी मैं मान लूँगा कि हाँ आप एटलीस्ट अर्थ के फील्ड में तो लेके आ ही गए हो ना। हो सकता है कि अर्थ, अर्थ का फील्ड, अर्थ का फील्ड जो है वो यहाँ तक हो, this could be a possibility. खैर हमें तो सेंटर पे लेके आना है, तो हम वो भी समझेंगे अच्छे से। चलो, तो यार ये एक्सप्रेशन यहाँ तक क्लियर हो गया। यहाँ पे फोर्स की वैल्यू बस रिप्लेस करिए, ये लिमिट्स बताने के लिए था, हाँ, एक्स की वैल्यू इन्फिनिटी वगैरह। अब आप इंटीग्रेट कर दो दोनों साइड को, तो जब आप इंटीग्रेट कर दोगे तो ये डब्लू जो है ये इंटीग्रेट, डब्लू जो है ये इंटीग्रेट हो जाएगा, इंटीग्रेट होके डी, डी डब्लू इंटीग्रेट होके डब्लू बन जाएगा, राइट। अच्छा, अब इधर के, इधर का जो इंटीग्रेशन वाला पार्ट है ना, मैं आपको समझा देता हूँ एक फ्रेश स्लाइड लेके। हम्म, हाँ जी, देखो बच्चों, इंटीग्रेशन वाला पार्ट समझो आप लोग, इंटीग्रेशन कैसे किया गया था। So I just take out the pen, okay fine. So okay, so we have W is equal, dw is equal to F dot dx, right. Now force की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर लेते हैं पहले। Force was your G capital M small m upon में x का square, right, dot dx, integrating both side. तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं इंटीग्रेटिंग, इस पोर्शन में हम लिख लेते हैं इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। तो यहाँ पे इंटीग्रेशन करना है हम लोगों को, तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, तो दोनों तरफ आपको इंटीग्रेट करना है, राइट। ओके, जब दोनों तरफ आपको इंटीग्रेट करना होगा तो आप इंटीग्रेशन का ही सिंबल लगाओगे आगे, तो किसके आगे लगाओगे, डी डब्ल्यू के आगे लगाओगे। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, एक सेकेंड, हाँ यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ D W, right, small D, so I am just using D W, okay okay okay, so ये हो गया डी डब्ल्यू, ओके फाइन, इसको मैं लिख लेता हूँ खुद से। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका बच्चों D W is equal to, यहाँ इंटीग्रेशन का सिंबल लगा दिया, और यहाँ पे बच्चों ये आ गया आपका जी एम एम अपॉन में एक्स का square dot D X, right. बहुत सारी वैल्यू जो है इसमें कांस्टेंट होंगी, लेकिन उससे पहले लिमिट समझो, तो लिमिट ऊपर तो आर लगेगा और यहाँ पे लगेगा इन्फिनिटी, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे आ जाएगा डब्लू, इसका इंटीग्रेशन डब्लू हो जाता है, यहाँ से जी कांस्टेंट है, राइट, कैपिटल एम भी कांस्टेंट है, स्मॉल एम भी कांस्टेंट है। आपको अर्थ का मास भी पता होगा और उस पॉइंट ऑब्जेक्ट का मास पता होगा, दोनों का मास पता होगा तो दोनों कांस्टेंट हो गया। ओके, चलो यहाँ तक समझ आ गया। अब आपका जो सिर्फ ये एक्स स्क्वायर है ना, ये ऊपर जाके क्या बन जाएगा, एक्स की पावर माइनस का टू। तो यार ये तो कांस्टेंट था, यहाँ पे, यहाँ पे सिंबल लगा लेते हैं अपन, यहाँ पे लगा लेते हैं इंटीग्रेशन का सिंबल, और ये एक्स स्क्वायर ऊपर जाके हो गया माइनस का two dot D X, right. ये डब्लू ऐसे ही रहेगा, ठीक है, और ये जी आपका ऐसे ही रहेगा, और उसके बाद ये आ जाएगा कैपिटल एम, ये हो जाएगा स्मॉल एम। अच्छा, ये जो एक्स की पावर माइनस की माइनस का टू है, इसमें एक पावर आप इंक्रीज़ करोगे, तो जब एक्स की पावर माइनस टू में एक पावर इंक्रीज़ करते हैं तो ये आ जाता है एक्स की, एक्स की पावर, एक्स की पावर माइनस वन, और उसी से आप डिवाइड करा दो, राइट। लिमिट जो है आपकी आर से लेके इन्फिनिटी तक चलेगी। ये डॉट डी एक्स और ये सिंबल अब ये ख़त्म हो जाएगा, इसका रोल ही ख़त्म हो गया यहाँ से, ठीक है। तो आप आगे देखो आगे कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो ये है W is equal to G M M, right. अच्छा, ये जो माइनस का वन है ना, ये जो माइनस का वन है, इसको मैं आगे लगा, आगे शिफ्ट कर देता हूँ, तो इसको मैं रब करके फिर से लिखता हूँ। ये हो जाएगा आपका W is equal to minus का जी एम एम, राइट, और ये हो जाएगा आपका एक्स की पावर माइनस का वन, और लिमिट अभी हमने पुट नहीं किया है तो लिमिट आपका जो है वो रहेगा बच्चों आर से लेके इन्फिनिटी तक। आगे बढ़ते हैं, ये हो जाएगा डब्लू और यहाँ पे आ जाएगा आपका माइनस का जी एम एम, और इसमें पुट कर देंगे अपर लिमिट। अच्छा एक और चीज़ बताओ, एक्स की पावर माइनस वन को फिर से हम कैसे लिख सकते हैं, वन अपॉन में एक्स लिख सकते हैं, ठीक है, वन अपॉन में एक्स की पावर प्लस वन लिख सकते हैं। जब पावर नेगेटिव होती है तो नीचे जाने के बाद पावर पॉजिटिव हो जाती है। लिमिट अभी भी अपनी अपनी जगह पर रहेंगे, तो लिमिट्स लिख लो यहाँ पे आर और इन्फिनिटी। अब आप इसको फर्दर सॉल्व करते हैं, तो आपके पास आ जाएगा डब्लू जी एम एम, अब पुट करो बच्चों लिमिट, तो ये आ जाएगा वन अपॉन में आर और ये आ जाएगा वन अपॉन में इन्फिनिटी, ठीक है। अपर लिमिट यहाँ पुट कर दिया, लोअर लिमिट भी पुट कर दिया। वन बाई इन्फिनिटी जो होता है बच्चों ज़ीरो बनता है, तो इसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी। तो यहाँ पे आगे बन जाएगा आपका W is equal to minus का G M M small M one by R, one by R, ठीक है। और यही आपका आंसर आ गया, फाइनल आंसर। तो फाइनल आंसर जो है आपका ये बन जाएगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फाइनल आंसर टैप करके, आप लोग समझ लेना यहाँ पे। तो फाइनल आंसर बनेगा बच्चों आपका, उम, work done W is equal to, uh, G, W is equal to G, uh, M M, okay right, divided by R, divided by R. तो ये आपका आंसर बन गया, राइट। अच्छा एक और चीज़ याद रखना, negative of G guys, negative of G, so that's, that is your answer. Okay, next question पे शिफ्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, define the term gravitational potential, it is scalar और वेक्टर। यार ये स्केलर क्वांटिटी या वेक्टर क्वांटिटी है, और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल टर्म को डिफाइन करना है। तो ये जो अगर ग्रेविटेशन पोटेंशियल की बात करते हैं हम, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की अगर हम बात करते हैं बच्चों, अ, एक सेकेंड, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, फाइन। तो अगर हम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की बात करते हैं तो यहाँ पे लिखा भी वैसे पढ़ सकते हो, gravitational potential at a point is the potential energy associated with a unit mass due to its position in the gravitational field of another body. ठीक है, कि gravitational potential at a point, किसी एक पॉइंट पे मान लो कि यार ये रहा ना, ये मेरे पास एक बॉडी है, ठीक है, इस बॉडी के किसी एक पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, अम, is the potential energy associated with a unit mass, किसी यूनिट मास का कितना पोटेंशियल एनर्जी होगा उसके पोजीशन की वजह से उसके फील्ड में, अ, मतलब किसी और के फील्ड में, वो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होता है। तो आप कंफ्यूज करने की जगह मैं आपको बहुत सिंपल एग्जांपल से समझाता हूँ। सपोज एक मैंने ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर लिया, राइट, ये मैंने ड्रॉ कर लिया, तो यार ये मैंने ड्रॉ कर लिया, आ, इसको रब कर देते हैं, नहीं बढ़िया सा ड्रॉ करते हैं, छोटा सा, राइट, इसको मैंने ड्रॉ कर लिया। अब क्या बोला गया है कि gravitational, gravitational potential at a point, किसी एक पॉइंट पे, मान लो आपको इस पॉइंट पे जानना है, ठीक है, uh, is the potential energy associated with a unit mass, तो किसी यूनिट मास का, let suppose कि आपका ये जो है ये एक यूनिट मास है, ठीक है, this is what, this is what, this is your unit mass, right, ये आपका यूनिट मास है। तो इस यूनिट मास की कितनी पोटेंशियल एनर्जी होगी इसके पोजीशन की वजह से, यही इसकी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल डिफाइन करती है। अच्छा, ये यूनिट मास किसी और के फील्ड में मौजूद है, अनदर बॉडी के फील्ड में मौजूद है, तो ये चीज़ हो गया, राइट। अब इसका जो फॉर्मूला बनता है ना बच्चों, ये बनता है वी, वी से लिखते हैं ग्रेविटेशन पोटेंशियल को, सिंबलाइज हमेशा वी से करते हैं, याद रखना, right. V is always equal to work done upon में mass, right, work done upon में मास। क्यों? अगर आपको इस पॉइंट पे पोटेंशियल जानना है, वर्क डन, आपको इस पॉइंट पे पोटेंशियल जानना है, तो आप इस मास ऑब्जेक्ट को कहीं से उठा के अपने इस फील्ड के अंदर लेके आए हो। इस ये ऑब्जेक्ट पहले कहीं मान लो कि इस पॉइंट पर रहा होता, इन्फिनिटी पे रहा होता, सपोज करो यहाँ रहा होता, तो आपने इस, इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से उठा के यहाँ तक लेके आए, यानी कि आपने बीच में क्या किया, आपने यहाँ पे क्या किया, वर्क किया, ठीक है। तो ये वर्क डन है ना, जितना ज़्यादा आप वर्क करोगे उतना ज़्यादा आपकी पोटेंशियल होगी। और अब वर्क आप किसके लिए कर रहे हो, इस मास ऑब्जेक्ट को लाने के लिए कर रहे हो, तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आता है वर्क डन अपॉन में मास। इसका डायमेंशन ये एसआई यूनिट आप पढ़, पढ़ सकते हो, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है कि derive expression for gravitation potential at a point in the gravitational field. तो यार मान लो कि ये ना ग्रेविटेशनल फील्ड है, ठीक है, ये ग्रेविटेशनल फील्ड है हमारे पास, ओके। और इस ग्रेविटेशनल फील्ड में, ये अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड है, इसके अंदर हमें क्या निकालना है, एक्सप्रेशन ड्राइव करना है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का किसी एक पॉइंट पे। मान लो इस पॉइंट पे मुझे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की एक्सप्रेशन ड्राइव करना है, वो जो मैं वी बोल रहा था ना, ये वी की वैल्यू कितनी होगी, ये मेरे को डिराइव करना है, राइट, ओके। चलो, तो सबसे पहले अगर यार इस पॉइंट पे मुझे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल डिफाइन करना है तो ये पॉइंट करेगा क्या, मतलब ये जो पूरा का पूरा फील्ड है किसका है, अर्थ का। तो अर्थ कहीं किसी इन्फिनिटी पॉइंट से या किसी भी पॉइंट से, मान लो कि यहाँ से या यहाँ से, let suppose change the colour, right, infinity point यहाँ पे, यहाँ से एक ऑब्जेक्ट उठा के यहाँ तक ले आएगा, राइट। अब मान लो कि कोई ऑब्जेक्ट है, ये स्टार जो है, इसको उठा के यहाँ तक तो ले आया, तो ले आया तो वर्क करेगा, राइट। तो हमें वर्क करेगा, अगर जितना वर्क करेगा वही इसकी वी की वैल्यू होगी, राइट। तो हमें ये वी निकालनी है इस किसी सरफेस पे। तो यार जब आप पहले वर्क करोगे फर्स्ट ऑफ ऑल, तो वर्क क्या होगा यहाँ पे, minus G M M upon में आर। ये हमने पीछे वर्क डन की डेरिवेशन निकाली थी, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखो तो वर्क डन की डेरिवेशन हमने यही निकाली थी, work done is equals to minus G M M upon में आर, राइट। शिफ्ट करो गाइस आगे की ओर। अब वी का फॉर्मूला होता है डब्लू अपॉन में एम, ठीक है, वी का फॉर्मूला होता है डब्लू अपॉन में एम। तो इस डब्लू की वैल्यू जो है ये वाली, ये वाली जो वैल्यू है इसको आपको यहाँ पे पुट कर देना है, ठीक है। तो इसको आप यहाँ पे पुट कर दो, इसको उठा के यहाँ पे पुट कर दो। तो यार ये एक बात बताओ, इस एम से ये एम कट जाएगा जब पुट होगा तो, तो यार पी वी की वैल्यू आ गई कैपिटल जी एम अपॉन में आर। तो यहाँ पे वी की वैल्यू आ गई आपके पास, V is equal to minus of capital G capital M whole divided by R, right. तो आ, लिखते हैं यहाँ पे फिर से, आ, V is equal to minus of capital G capital M divided by R, right guys. तो ये चीज़ आपकी आंसर आ गई, ये आंसर आ गया आपका, ठीक है। अच्छा, अब एक बात और बताता हूँ मैं आपको कि relation between gravitational potential energy and gravitation potential. देखो ये जो आपने निकाला है ना, ये ग्रेविटेशन पोटेंशियल निकाला है। वी से किसे लिखते हैं, हमेशा याद रखना, वी से किसे लिखते हैं, ग्रेविटेशनल, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल को। एनर्जी को नहीं लिखते बच्चों, एनर्जी को हमेशा यू से लिखते हैं, पोटेंशियल एनर्जी हमेशा यू से आता है, आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा। तो यार इन दोनों के बीच में रिलेशन निकालना है, पोटेंशियल और पोटेंशियल एनर्जी के बीच में, ये एनर्जी है बच्चा आपका, ठीक है। तो जब कभी भी आपको ऐसे एनर्जी और उसके बीच में डेरिवेशन मतलब रिलेशन आ जाता है तो आपको क्या करना होता है, आपको देखो सबसे यहाँ पे आप नोटिस करो इस चीज़ को कि ये यू है, यू की वैल्यू क्या आ रही है, minus G M M upon में आर। कैसे हमें पता चला कि ये यू की वैल्यू आएगी? यार एक बात बताओ, यहाँ पे मैं सब कुछ रब कर देता हूँ, वर्क डन की वैल्यू क्या निकल के आई थी? वर्क डन तो सभी को पता है ना, वर्क डन की वैल्यू आई थी, ठीक है, वर्क डन की जो वैल्यू आई थी हमारे पास वो आई थी minus of capital G, capital M small M small M upon में आर। ये वर्क डन की वैल्यू आई थी, पीछे मैंने आपको दिखा रखा है। अब वर्क किसके बराबर होता है, ये वर्क किसके बराबर होगा, वर्क होगा बच्चों एनर्जी के बराबर, ठीक है। ये वर्क किसके बराबर होगा, एनर्जी के। कौन सी एनर्जी के बराबर, पोटेंशियल एनर्जी के। तो वर्क को मैं कर देता हूँ पोटेंशियल एनर्जी यू के बराबर, तो आ गई ना ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की डेरिवेशन, अ, का फॉर्मूला यही, ठीक है। अच्छा, अब आपको रिलेशन निकालना है तो आप इसको और इसको कंपैरिजन करो, इसमें एक एम की तो कमी है ना, इसमें आपको एक एम की तो कमी दिख रही है। तो अगर मान लो कि मुझे कभी भी लिखना हो ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी, मुझे लिखना हो कभी भी ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी, तो उसको मैं मास से मल्टीप्लाई कर दूंगा। पोटेंशियल को अगर मैं मास से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो पोटेंशियल एनर्जी बन जाएगी। तो इस चीज़ को मैं आपको और अच्छे से समझाता हूँ कि अगर कभी भी आपको ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी चाहिए तो जो नॉर्मल ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होता है उसको मास से मल्टीप्लाई कर दो बस, राइट। तो ये सब सारी खिचड़ी हटा के मैं आपको दिखाऊं एक बार अच्छे से, तो सिर्फ मास की कमी थी ना, ये वाला जो टर्म था वो तो आपका वी बन रहा था, इसको मास से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आएगा। तो that's it for today.